Hello Pisces, welcome to love with universe. अगर आपकी राशि पाइसिस है यानी मीन राशि है तो चलिए देख लेते हैं लव करियर से रिलेटेड ओवरऑल OCTOBER, NOVEMBER और DECEMBER 2022 में आपके लाइफ में क्या-क्या होने वाला है। ये रीडिंग जनरल है और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, तो आप सभी इसे देख सकते हो। पॉजिटिव रहे। तो ये है आपके OCTOBER मंथ के लिए the chariot, the wheel of fortune NOVEMBER month के लिए, और यहाँ पर है द एम्परर DECEMBER मंथ के लिए। So let's clarify the lovers, queen of swords, ace of swords, eight of wands, nine of wands, knight of swords. तो चलिए देख लेते हैं बॉटम ऑफ द डेक। तो यहाँ पर है किंग ऑफ कप्स। पाइसिस एक वाटर साइन है और वाटर साइन के लिए किंग ऑफ कप्स यानी जो पानी का देवता है, यानी वाटर का जो किंग है उसका कार्ड आ गया है। सो आपका ओवरऑल OCTOBER, NOVEMBER और DECEMBER मंथ ओवरऑल बहुत अच्छा गुजरने वाला है। सो आप देख सकते हो आपके बहुत सारे विश यहाँ पर पूरा होता हुआ दिख रहा है इन थ्री मंथ्स में, और आपके दिल में बहुत ज़्यादा पावर रहेगा। आप खुद में एक कॉन्फिडेंस, एक पावर महसूस करते हुए दिखोगे और इस टाइम पर आप जो भी काम करोगे उसमें आपको सक्सेस ज़रूर से ज़रूर मिलती हुई दिख रही है। और इन थ्री मंथ्स में आपका मैनिफेस्टेशन पावर भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। ओके, सो इसे हम साइड कर देते हैं। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर कौन-कौन से राशि हैं। तो यहाँ पर air sign Gemini, Libra, Aquarius, fire sign Aries, Leo, Sagittarius और water sign Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn की एनर्जी थोड़ी सी कम है। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये है आपके OCTOBER मंथ के लिए। OCTOBER मंथ के लिए आपके पास आ गया है द चैरियट। अगर बहुत दिनों से आपके लाइफ में बैलेंस नहीं था तो यहाँ पर बैलेंस क्रिएट होता हुआ दिख रहा है।
आप शायद नौकरी या फिर आप अपने लव लाइफ और अपने करियर में बैलेंस ढूंढ रहे थे, कुछ भी हो सकता है। ओके, मैंने एक एग्जांपल दिया। सो, आपकी लाइफ में अगर बैलेंस नहीं था, आप मनी को बहुत ज़्यादा खर्चा कर रहे थे, सेव नहीं कर पा रहे थे, तो उसमें भी आपको बैलेंस दिखाई देगा। तो जिस भी सिचुएशन पर, जिस भी पोर्शन पर आपके लाइफ में बैलेंस नहीं था, आप बैलेंस के लिए प्रे कर रहे थे, तो यहाँ पर बैलेंस बनता हुआ दिख रहा है आपके लाइफ में। ओके, सो यहाँ पर है क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स, आप देख सकते हो। तो ये कार्ड कहता है कि आपके लाइफ में जो भी वर्क नहीं कर रहा है, कोई सिचुएशन हो सकता है, कोई थिंग्स हो सकता है, कोई पर्सन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, जो चीज़ आपके लाइफ में वर्क नहीं कर रहा है, आप उस चीज़ को छोड़ने वाले हो, उस चीज़, उस सिचुएशन को छोड़ने वाले हो, उस सिचुएशन से आप बाहर आने वाले हो, उस पर्सन को छोड़ने वाले हो। ओके, सो जो भी हो, जो आपके लाइफ में वर्क नहीं कर रहा है, बहुत ज़्यादा टॉक्सिक बन गया है आपके लाइफ में, सो उस चीज़ को आप छोड़ने वाले हो। ओके, तो यहाँ पर है द लवर्स। तो कोई एक सॉलिड कमिटमेंट वाला ऑफर, लव ऑफर आपके पास आता हुआ दिख रहा है मुझे। जिस भी पर्सन की तरफ से ये ऑफर आपके पास आएगा, ये पर्सन सैजिटेरियस के हो सकते हैं या फिर सैजिटेरियस उनके चार्ट में हो सकता है। और आपके और इस पर्सन के बीच में बहुत ज़्यादा इक्वल गिव एंड टेक वाला रिलेशनशिप बिल्डअप होने वाला है और ये इंसान आपके सोलमेट या फिर ट्विन फ्लेम हो सकते हैं। ओके, सो एक लव ऑफर यहाँ पर आता हुआ दिख रहा है। अगर आपको लव लाइफ में बैलेंस की ज़रूरत थी तो यहाँ पर मुझे लग रहा है कि आपके लव लाइफ में भी बैलेंस क्रिएट होता हुआ दिख रहा है। ओके, सो OCTOBER मंथ ओवरऑल आपका बहुत ज़्यादा अच्छा गुजरने वाला है। और यहाँ पर है NOVEMBER मंथ। सो यहाँ पर आप देख ही सकते हो NOVEMBER मंथ में आपके लिए आ गया है the wheel of fortune. So कुछ न्यू साइकिल में आप लोग एंटर करने वाले हो, एक न्यू बिगिनिंग होने वाला है आपके लाइफ में और यहाँ पर एक मेजर ट्रांसफॉर्मेशन से आप गुजरते हुए दिख रहे हो। यहाँ पर है एट ऑफ वैंड्स। तो कुछ गुड न्यूज़ आपके पास आ सकता है, आपके करियर की तरफ से भी हो सकता है ये गुड न्यूज़, आपके लव लाइफ की तरफ से भी हो सकता है ये गुड न्यूज़। ओके, सो इस गुड न्यूज़ के थ्रू आपके दिल में बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी जनरेट होती हुई दिख रही है। और यहाँ पर आप देख सकते हो एस ऑफ स्वॉर्ड्स हैं। सो आपके दिमाग में बहुत सारे न्यू क्रिएटिव आइडियाज़ आने वाले हैं और यहाँ से मुझे ऐसा भी लग रहा है कि कुछ विश यहाँ पर फुलफिलमेंट होने की बात हो रही है, जिससे आपके चेहरे पर एक पीस होगा, एक बहुत अच्छी मुस्कान होगा, आप शांति महसूस कर पाओगे। ओके, ये जो न्यू साइकिल में आप लोग एंटर करने वाले हो, इससे आपको बहुत ज़्यादा खुशी मिलने वाली है, एक शांति मिलने वाला है, एक पीस मिलने वाला है। अगर आपके लाइफ में बहुत दिनों से इन सब चीज़ों की कमी थी तो ये सब चीज़ें आपके लाइफ में एंटर करने वाली है NOVEMBER मंथ में। ओके, सो आपका जो NOVEMBER मंथ है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा गुजरता हुआ दिख रहा है ओवरऑल।
ओके, तो चलिए देख लेते हैं DECEMBER मंथ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो DECEMBER मंथ के लिए आपके लिए आ गया है द एम्परर। द एम्परर का कार्ड बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी कैरी करता है। ये कहता है कि आपके मन में बहुत ज़्यादा पावर बिल्डअप होने वाली है, स्ट्रेंथ बिल्डअप होने वाली है और आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ चलने वाले हो। आप जो भी करोगे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ करते हुए दिख रहे हो। आप जो भी बोलोगे वो भी बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ बोलते हुए दिख रहे हो। ओके, सो आप यहाँ पर देख सकते हो knight of swords. So knight of swords, कोई एक जीत, कोई एक विक्ट्री की तरफ आप बढ़ रहे हो। यहाँ पर आप देख सकते हो जो विक्ट्री, जो जीत बस कुछ ही दूरी पर है। आपको थोड़ा सा और एफर्ट लगाना है और आप जीत के तरफ, जीत के पास यानी विक्ट्री के पास पहुँच जाओगे। ओके, सो आपके पास विक्ट्री भी आती हुई दिख रही है DECEMBER मंथ में। और यहाँ पर आप देख सकते हो आप कुछ डिसीजन ऐसा ले सकते हो जिसमें आपका जो फैमिली है, आपके जो नियरेस्ट और डियरेस्ट पर्सन है, वो आपको अप्रिशिएट नहीं करेगी। कोई भी ऐसा डिसीजन आप ले सकते हो जिससे आप सेटिस्फाइड रहोगे, पर आपका जो फैमिली है वो सब लोग इस डिसीजन से खुश नहीं दिख रहे हैं। और आपके पास कुछ अनप्रेडिक्टेबल, अचानक से अनएक्सपेक्टेडली कुछ आ सकता है, कोई एक मिरेकल हो सकता है, कोई एक सरप्राइज आपको मिल सकता है। ओके, सो किसके तरफ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, ये आपको DECEMBER मंथ में ही पता चल जाएगा। सो यहाँ पर मैंने ओवरऑल देखने की कोशिश की है 2022 की बाकी जो दिन है वो आपका कैसा गुजरने वाला है, वो ओवरऑल अच्छा गुजरने वाला है, मैंने यहाँ से देखा। ओके, अगर आपको हर एक मंथ का रीडिंग डिटेल में चाहिए सो आपको मेरे साथ बने रहना है। ओके, सो मैंने यहाँ से ओवरऑल देखने की कोशिश की है आपके जो हर एक मंथ है OCTOBER, NOVEMBER, DECEMBER, वो आपको ओवरऑल कैसा फल देने वाला है। ओके, आपका कैसा गुजरने वाला है। तो चलिए एक एंजल मैसेज देख लेते हैं। आप पूछ सकते हो कुछ भी, हाँ या ना में एंजल जवाब दे सकते हैं। सो ऑप्शंस OCTOBER मंथ के लिए आ गया है ऑप्शन। सो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस ओपन हो सकते हैं। यहाँ पर लिखा है consider the career possibility that are open to you. So आपके लिए बहुत सारे ऑप्शंस, बहुत सारे ऑफर, अपॉर्चुनिटीज़ ओपन होने वाला है। आप ओल्ड चीज़ों को बाय बाय करो और न्यू चीज़ों को अपनाने के लिए रेडी हो जाओ। ओके, सो बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ और बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेगी OCTOBER मंथ में। ये आपके लव लाइफ की तरफ से भी हो सकती हैं कुछ लोगों के लिए, और बहुत सारे लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि ये ऑप्शन, ये अपॉर्चुनिटी आपको करियर की तरफ से देखने को मिलेगी। ओके, सो चलिए देख लेते हैं NOVEMBER मंथ के लिए एक एंजल मैसेज।
All is well. So angels आपको बता रहे हैं कि हिडन ब्लेसिंग्स हैं आपके साथ। भगवान ने कुछ बहुत अच्छा सोच रखा है आपके लिए जो आपको बाद में पता चलेगा। ओके, सो जो भी हो रहा है, जो भी होने वाला है, वो आपके अच्छे के लिए ही होगा, अच्छे के लिए ही होने वाला है। कुछ भी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग मत करो, कोई नेगेटिविटी में ना जाओ, सब कुछ अच्छा होने वाला है जो आपको बाद में पता चलेगा कि ये चीज़ आपके लिए क्यों हुआ या फिर ये चीज़ या फिर ये चीज़ आपके लाइफ में ही क्यों हुआ, आपके साथ ही क्यों हुआ। ओके, सो एंजल्स आपको यही बताना चाहते हैं। और NOVEMBER मंथ में एक न्यू बिगिनिंग भी होने वाली है आपके लाइफ में, एक ट्रांसफॉर्मेशन से भी आप गुजरने वाले हो। ओके, सो चलिए देख लेते हैं DECEMBER month. The moon. So यहाँ पर देख ही सकते हो एंजल्स आपको बताना चाहते हैं कि जो भी प्रॉब्लम आने वाले हैं DECEMBER मंथ में, आप उसका सामना कीजिए और आप अपने मन की सुनिए, इंट्यूटिव हो जाइए एक्सट्रीम लेवल पर। आप किसी और की बात सुनकर कोई भी डिसीजन ना ले, जो आपको पसंद आए आप वही करें। ओके, सो सिचुएशन का सामना करें और आप खुद को स्ट्रॉन्ग करें। ओके, तो एंजल्स आपको यही बताना चाहते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो नाइन ऑफ वंड्स। तो मैंने अभी बताया नाइन ऑफ वंड्स से देखकर कि कुछ सिचुएशन ऐसा क्रिएट हो सकता है, कोई डिसीजन आप लोग ऐसा ले सकते हो जिसमें बहुत सारे लोग इसके अगेंस्ट होगा, पर फिर भी आप खुद सेटिस्फाइड रहोगे। इसका मतलब आप दिल की ही सुन रहे हो। ओके, सो एंजल्स जो बता रहे हैं आप वैसे ही करने वाले हो और वैसा ही होने वाला है आपके लाइफ में। ओके, सो ओवरऑल आपके NOVEMBER, OCTOBER, NOVEMBER, DECEMBER मंथ बहुत अच्छा गुजरने वाला है। सो डिटेल में देखेंगे हम हर एक मंथ का रीडिंग। ओके, सो तब तक के लिए बाय।